मुरदबाद से सपासांसा डॉक्टर एस्टी हासन ने राम मंदिर परिवादित बयान देते हुए का कि राम मंदिर बन रहा है ठीक है एक मसला फत्म हो गया इन्ही के लोग जब चंदा लेने निकलेंगे तो चंद बिके हुए मुस्लिमों से पत्राव करा देंगे पत्राव क हैं दरसल सपासांसाद अपने आवाज परिसर में आयोजेत एक कारेकरम के दौरान सपाकारेकरताओं को संबोधित कर रहे थे और ऐसे में उन्होंने विवादित बयान दे दिया कि इनके बात एक बड़ा अच्छा हत्यार है भाईयों महंदू भाईयों से भी क्याना चाह रहा हूं यह सब कुछ कर लेते हैं लेकिन इसके बात फार्मूला हैं दू-मसल्मान का यह आखर में लाकर ऐसा हिंदू-मसल्मान करेंगे के लोग भुले बाले लोग धानी भाव ज़िए एक मसला खतम हो गया इनी के लोग जब चंद लेने निकलेंगे तो चंद विक्यावे मुसल्मानों से इनके पत्राव कराते हैं पत्राव के बाद उनके सांद जो हशर हुआ हुआ है मद्य पिर्देश में हुआ आपने देखा मैसिज देरा हिंदू कम्यूनिटी को पत्राव करने वाले भी यही थे और उनको रहते हैं बड़ा अच्छा हत्यार है भाईयों मेहंदू भाईयों से भी कहना चाहरा हुआ है यह सब कुछ कर लेते हैं लेकिन इसके बाद फार्मूला हिंदू-मुसल्मान का यह आखिर में लाके ऐसा हिंदू-मुसल्मान कि लोग भूले वाले लोग भाउनाओं में बैके इंको वोट दे जेती हैं रुपक चागी हमारे समादा हमारे साजुर गए हैं रुपक सपा के यह जो नीता है इन्होंने जिस तरीके से यह बयान दिया है सांसद ने विवादित बयान इसके माईन ने क्या निकाले जाए और क्या कहना यह चाह रहे थे क्या जानकारी मिल रही है जैसे कि अपने सवा में संबोधित करते हैं उन्होंने कहा है कि यह इनी लोगों अब जो चंदा करने निकलेंगे राम मंदिर के दिये और इन यह जो है पत्राब के बाद में भी जैसी बारदातों को अंजाम देते हैं लेकिन हिंदु समाज की तरफ देखे तो एक यह पत्राब करने वाले भी होता है और फिलाल माहूल विवाण लेकी बात करते हूं ने जर आ रहे हैं फिलाल इस मामले में जो पिर्टिकरिया और भी दलों की सामने आई है इस गष्णा को निंद्यर रूप दिया गया और निंद्यर रूप देने के बाद में इस बयान को फरननाग बटाया गया जी हमारे साथ स्टी हसन जुड़ गए है खुझ जादा बात्चित के लिए अपने जो बयान दिया हाली में कारिक्रम में पथराव को लेकर कि जब चंदा लेने निकलेंगे तो कुछ चंद बिकेवे मुस्लिम हैं जो इन पर पथराव करेंगे इसको अब अलग नजरिये से दे काले हसन साब देखिए इस वर्डेश की जो राजनीटी चल रही है सबकुत माल हुए देश की राजनीटी में सांपे लाइकता बहुत जादा घुल गई हर जगा हिंदु मुसल्मान हो जाता है मैं मैंने सब कारे कारे कर्टाओं को इस बात की लिए आगा किया है कि कोई भी कोई आदमी हुआ एक पत्थर भी किसी ने फेग दिया तो बवाल हो जाता है सांपे दाइक सोहाथ बिगरने ना पाए और जब यह सांपे दाइक सोहाथ बिगरता है तो कुछ लोग गोट को पोलराइज करके फाइदा उठा लेते हैं अब आरे पर यह लग रहा है कि आप ह अपने बयान को लेकर क्या सफाई देना चाहेंगे हसन साब यह आप परष्ट शब्दों में बता दें आपको कई सारे दर्शक ऐसे हैं जो सुन रहे हैं देखें सफाई किस बात की दूँ मैं तो सिफ यह कहना चाहता हूं कि लोग होश्यार रहे हमने इतिहास हमारा बताता है कि बात बात पे सामपेदाइक विवाद करा दिये जाते हैं और आइनितिक पार्टी उसका फाइदा उठा लेती हैं तो उसके जहां से में ना आएं उ और अपना सामपेदाइक सोहाद पर करार रखें कोई अगर इसा हिस्टान करने कोशिश करता है तो अनिला सिंग दूर गई है बीजेपी से जादा बातशीत के लिए अनिला जी आप कैसे देखती है हसन साब के इस बयान को जिस तरीके से उन्होंने कहा है कि चंदा इखटा करने जब निकलेंगे तो चंद बिकेवे मुसल्मान ऐसे होंगे जो पत्राव कर देंगे इन पर और मध्यप्रदेशी घटा तो सब ने देखी है हरसन साब जो हैं मेंबर ऑफ पार्लेमेंट हैं पढ़े लिखे हैं ट्रेंड डॉक्टर हैं उसके बाद भी अगर इस प्रेकार की बातें कर रहे हैं तो सीधा सीधा मैं हम क्या समझे एक ही चीज़ समझ में आती है ना कि जो इनकी पार्टी की आइडिलोजी है वह भाशा का यह प्रियोग कर रहे हैं उनका यह कोई हिंदु मुसल्मान ने कर रहा था मैं तो सच्चाई बता रहा था कि सच्चाई तो यह ना कि समझवादी पार्टी ने किस परकार से कतले आम कर आया था हां तर्यू जो है बिल्कुल डाल कर दी थी सच्चाई वह थी कि सच्चाई यह नहीं है कि खुदी मुसल्मान होकर मुसल्मानों के ऊपर दोश लगा रहे हैं कि पथर लेक पैसलिक जाएंगे पथर लेके और महारा मंदर पर पत्थराब करते हैं इसना असान है क्या हमारे स फिर घतीतर है राम चंदर जी को इस मामले में नहीं लाना चाहिए ना मंदर को मसला खतम हो गया मंदर बनने जा रहा है तो अब उसको माहौल नहीं बिगड़ना चाहिए मेरी और इनकी पार्टी की भी यही कोशिश होनी चाहिए कि इस मामले में कहीं भी सामपिर्दाइक लए नहीं हो और सांपिर्दाइक माहोल देश का ना भिगड़े यही तो यही तो सवाल है हशन जी कि आपने अपने कारिकरम में राम मंदर का नाम लिया फिर चंदे को लेकर अपने जिक्र के और अपने बयान दे दिया और आप कह रहें कि राम मंदर करा नाम नहीं लेना अगर लिया है तो इस अच्छे सेंस में लिया है विवाद के सेंस में लिया है विवाद खतम हो गया और और उसके बाद जो हो रहा है देश में दो टीन जड़ागी एक्जामपल है हमारे पाद कि ऐसा क्यों हो गया है तो हर सुसाइटी में कुछ बिक्यवे लोग नहीं होते हैं अगर एक भी आदमी ने किसी पर पत्सा देजिया तो बवाद शुरू हो जाता है सेंटिमेंट से जोड़ावा मामला है अपनी भावनावों पर कंट्रोल रखें और अपना सामपर दाइक सौहाथ बिगड़ने नह चाहिए देखें आप जैसे जो पढ़े लिखें मुस्लमान हैं उनको अपने आपको एक उधारन की तरह उनके समाज में थापित करना चाहिए अगर हिंदू मुस्लिम करनी है वो राजमी सी जो है समाजवादी पार्टी ने देख लिए उत्रदेश के लोगों ने नकार दि पार्टी वाले जो है वोल बटोडने की कोशिश करेंगे सी बात है मुसलमान भी इस चीज़ से तंग आ गया है और यह सोचने कि मुसलमान अगर विके हुए तो उसका एक्प्लाइशन तो अर्दम साब खोदी दे रहें कि मुसलमान विके हुए कि नहीं पिके हुए मैं तो सारे मुसलमान की बीश का है एं चंद में थे कमान लाग नाम रखेंगे हिंडू मुसलिम चंद लूग ऐसे ज्यांत कि देएndo नाम गया ह bets me यह तो आप भी जानती हो कि लोग पैसे के खाज क्या क्या बड़ी बात है तो मैं तो उससे आगा कर रहा हूं लोगों फिरिकाशन दे रहा हूं कि इस बात कर दियान लगें अब इस्तियार में ना वहावनाओं में ना वहाएं अनिला जी इनकी चंद मुसल्मान का इशारा किसकी और है उत्तर प्रदेश में तो अहाली में एंट्री मारी वेसी सहाब ने और सियासी हर्चल तेज है किसको कह रहे हैं या निला जी कि अब ये तो हसन साब और इनकी पार्टी वाले ही बता पाएंगे ऐसे कौन से मुसल्मान है जो अपना दीन इमान पैसे पे लेकर पेच लेते हैं और शीराम के उपर पत्था फैंकेंगे ये एक्स्क्राइशन देना पड़ेगा कि बढ़िया कौन से ऐसे मुसल्मान है जो अपने कारिकरताओं को इस बात की नहीं करेंगे तो क्या यह आपको शोभा देता है आप पाटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आप इस तरीके के वर्ट्स निकाल रहे हैं असन साब अरे हम अपने कारिकरताओं को इस बात की नहीं आजा नहीं करेंगे किसी भी सूरत में मौफल मत बिलाने देना हम क्या लोगों को बताएंगे नहीं हम चांपेदाई सौहाद प्यार मौबस बना रहे हैं चाहिए ठीक है आपने अपने बयान को लेकर सफाई दे दी है हम यह उमीद करते हैं कि आपके बयान को पॉजिटिवली लिया जाए बहुत शुक्रिया आप दोनों ही महमान का निला जी आपका भी बहुत शुक्रिया और एस्टी हसन साहब आपने समय दिया बहुत शुक्रिया तमाम बादशीत के लिए खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तंत्र टीवी और प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट